नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइंस विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं मोशन टॉपिक पर बेस्ड और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में, जैसे कि आपके वेग या फिर औसत वेग या फिर त्वरण कितने प्रकार के होते हैं, त्वरण किसे कहते हैं और उनसे रिलेटेड किस तरीके के न्यूमेरिकल बनते हैं। इन सभी पॉइंट्स को हम आज की क्लास में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं आज की क्लास का जो पहला पॉइंट है स्टूडेंट्स वो है आपका वेग, जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं वेलोसिटी। तो देखिए वेलोसिटी क्या है, अगर आपसे पूछा जाए कभी भी कि वेग हम किसे कहते हैं, तो वेग हम कहते हैं स्टूडेंट्स एकांक समय में तय किए गए विस्थापन को वेग कहते हैं। देखिए एकांक समय में यानी कि समय कितना होगा, एकांक होगा यानी एक होगा, और इस दौरान आपने जितना विस्थापन तय किया होगा उसी को ही हम क्या कहते हैं, वेग कहते हैं, यानी वेलोसिटी कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए इसका जो फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स वो होता है वेग इक्वल टू विस्थापन बटे समय। देखिए अब इसी फॉर्मूले से हम इस डेफिनेशन को बना सकते हैं कि मान लीजिए कि इन्होंने कहा कि समय कितना है एक, समय कितना है एक, तो अगर हम यहाँ पर एक समय को ले लेंगे तो आपका जो वेग होगा और विस्थापन होगा आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। यानी कि समय की वैल्यू, समय का अगर मान एक हुआ तो इस केस में वेग और विस्थापन आपस में बराबर हुआ। इसी कारण से एकांक समय में यानी कि जब समय एक हो तो उस दौरान तय किए गए विस्थापन यानी कि समय की वैल्यू अगर वन हो तो उस दौरान आप जितना विस्थापन तय करते हैं उसी को ही हम वेग कहते हैं। तो इस फॉर्मूले से आप डेफिनेशंस बना सकते हैं, बट इस डेफिनेशंस का बहुत ज़्यादा महत्व नहीं है, सिर्फ आपको समझने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए आपको ये फॉर्मूला बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा, क्योंकि स्टूडेंट सीधे सीधे आपके न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं कि यदि किसी पिंड का विस्थापन पाँच सेकंड में दस मीटर है तो उसका वेग बताओ। तो अगर विस्थापन दस मीटर है और समय पाँच सेकंड हो तो इसका मतलब होगा पाँच से इसको काट देंगे दो बार, तो इसका आंसर हो जाएगा दो मीटर पर सेकंड। तो दो मीटर पर सेकंड क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, उसका वेग हो जाएगा। तो इस तरीके से एक तो आपको ये फॉर्मूला जरूर ध्यान रखना है, क्योंकि सिंपल से प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे और ये न्यूमेरिकल इतने आसान होते हैं कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स इसको गलत कर देते हैं या देखकर डर जाते हैं, बट इसमें होता कुछ भी नहीं है, इतना आसान है। अगर आप इस तरीके से समझ कर करते हैं तो आपके लिए बहुत ही आसान होगा और आपको लगेगा भी नहीं कि कोई क्वेश्चन पूछा है आपसे। तो ध्यान आपको ये रखना है कि फॉर्मूला जो वेग का होता है वो होता है विस्थापन बटे समय, और यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स। अगर आपने इस फॉर्मूले को ध्यान कर लिया तो इसी फॉर्मूले से आप डेफिनेशन भी बता सकते हैं, इसी फॉर्मूले से आप मात्रक भी निकाल सकते हैं और इसी फॉर्मूले से आप वीएमआई भी निकाल सकते हैं। ये सभी चीजें इस फॉर्मूले पर बेस्ड है, इसलिए आपको ये फॉर्मूला ध्यान रखना होगा कि इसका जो फॉर्मूला होता है वेग बराबर होता है आपका विस्थापन बटे समय। अगर आपको ये फॉर्मूला ध्यान है, क्योंकि अब जो आपके एग्जाम है उसमें कभी भी डेफिनेशन तो नहीं पूछे जाते, तो ये डेफिनेशन आपको समझने के लिए है, सिर्फ मेन फॉर्मूला इसका यही है, वेग बराबर विस्थापन बटे समय। इससे आप बाकी सभी चीजें कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे देखिए अगर आपको पता है वेग बराबर विस्थापन बटे समय, तो आप निकाल सकते हैं कि विस्थापन को जब हम मात्रक में निकालते हैं तो विस्थापन का जो मात्रक होता है, यानी विस्थापन क्या है, डिस्प्लेसमेंट, मतलब आपने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की है, तो आप कितने डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं उसको आप किस में नापते हैं, मीटर में नापते हैं। और समय को आपको पता है एसआई पद्धति में किसमें नापते हैं, सेकंड में नापते हैं। तो इसका जो मात्रक हो जाएगा वो हो जाएगा आपका मीटर पर सेकंड। तो इसी फॉर्मूले से आपसे अगर पूछा जाए वेग का मात्रक बताइए तो आप क्या बताएंगे, मीटर पर सेकंड। तो इसी फॉर्मूले से आप पहुंचे मीटर पर सेकंड क्या होता है, वेग का मात्रक। और यहीं से अगर आप इसकी वीमा निकालेंगे स्टूडेंट्स, तो वीमा भी देखिए M zero L one T minus one. हो सकता है आपको एम जीरो ना देकर सीधा सीधा देखे रखे एल की पावर वन और टी की पावर माइनस वन, तो ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि m इसमें है ही नहीं, जीरो है m, तो L one है और t minus one. ये कैसे निकला तो वो देखिए आप वीमा कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो देखिए जब आप विस्थापन को कैलकुलेट करते हैं तो मैंने आपको यूनिट सिस्टम में बताया है कि जो एम के एस होता है, एम फॉर होता है मास, यानी जब भी आप मास को कैलकुलेट करते हैं तो उसके लिए आप एम का यूज करते हैं। जब आप किसी चीज की लेंथ को कैलकुलेट करते हैं तो उसके लिए आप एल का यूज करते हैं, और जब भी आप किसी का समय कैलकुलेट करते हैं तो उसके लिए आप टी का यूज करते हैं। तो आपको पता है वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय, यानी कि विस्थापन को जब आप कैलकुलेट करते हैं तो आप लेंथ का यूज करते हैं, यानी कि एल क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। और जब आप समय को कैलकुलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, टी। तो ये टी जब ऊपर जाएगा तो स्टूडेंट्स हो जाएगा एल की पावर तो वन है, टी की पावर भी वन है नीचे, बट ये टी जब ऊपर जाएगा तो हो जाएगा माइनस वन। तो इसका मतलब इसकी जो वीमा है वो L one T minus one है, या आप इसमें ऐड कर सकते हैं एम जीरो है क्योंकि एम तो है ही नहीं, तो M zero L one T minus one. तो अगर आपको ऑप्शन में L one T minus one दिखे तो आपको वेग की वीमा यही बतानी है, और अगर M zero L one T minus one है तो भी आपको यही बताने हैं, और निकलता कैसे है तो वो भी मैंने आपको बता दिए। कहने का मतलब सिर्फ और सिर्फ वेग यानी वेलोसिटी में आपको ध्यान रखना है कि वेग का फॉर्मूला होता है विस्थापन बटे समय। विस्थापन को हम मीटर में कैलकुलेट करते हैं, समय को सेकंड में, तो इसका मात्रक हो जाएगा मीटर पर सेकंड। और अगर इसकी वीमा पूछ ले आपसे तो इसकी वीमा भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं, L one T minus one होता है। उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक सभी चीजें आप क्लियर कर पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो वेग पर बेस्ड नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट आपका है स्टूडेंट्स कि यह एक सदिश राशि है। तो यह एक सदिश राशि, इस बात को भी आपको ध्यान करना है, और इसको मैंने मापन और मात्रक में बहुत अच्छे से बता रखा है कि कोई भी शब्द जो वैसे स्टार्ट होता है, ज़्यादातर शब्द कैसे होते हैं, वो सदिश राशि में होते हैं। सिर्फ एक या दो पॉइंट ऐसे हैं जहां पर आपको एक्सेप्शन देखने को मिल सकता है, एक विद्युत धारा और विभव में, इसको छोड़कर बाकी मैक्सिमम पॉइंट पर वो सभी सदिश राशियां हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि वेग आपकी कैसी राशि है, सदिश राशि, क्योंकि इसकी स्टार्टिंग किससे है, वैसे, तो मैक्सिमम चांसेस पर आप इजीली राशि भी बता सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये सभी पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सीधा सीधा आपसे पूछा जाएगा कि वेग बराबर दे के रखेगा, ऑप्शन में होगा विस्थापन बटे समय, दूरी बटे समय, या फिर कुछ और दे सकता है, त्वरण बटे समय, कुछ भी दे सकता है, लेकिन अगर आपसे वेग के बारे में पूछा तो आपको बताना है विस्थापन बटे समय। और इसी बेसिस पर आप इसके मात्रक को कैलकुलेट कर सकते हैं, इसी आधार पर आप इसकी वीमा कैलकुलेट कर सकते हैं, और इसी कारण से आप बता सकते हैं कि वेग कैसी राशि है, तो यह एक सदिश राशि है। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स अगर आप वेग को समझेंगे तो हर तरीके से क्वेश्चंस बन सकते हैं। एक क्वेश्चंस आपके इस टॉपिक से पूछे जाएंगे, ये नहीं बता सकते कौन सा क्वेश्चन पूछा जाएगा, बट चांसेस ये है कि कैसे भी क्वेश्चन आए इनसे बाहर आपका नहीं जाएगा। उम्मीद करता हूं कि वेग को आप बहुत अच्छे से समझ पाए होंगे और इसके सभी पॉइंट्स को आप इजीली क्लियर कर पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपका स्टूडेंट्स औसत वेग, यानी औसत वेग जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं एवरेज वेलोसिटी। तो औसत वेग क्या होते हैं? देखिए स्टूडेंट्स, अभी आपने पढ़ा है लास्ट क्लासेस में चाल, और चाल के साथ साथ आपने पढ़ा है औसत चाल। औसत चाल पर आपके अड़सठ हज़ार पाँच सौ में क्वेश्चंस पूछे गए हैं न्यूमेरिकल। तो हो सकता है अगर आप वेग पढ़ते हैं तो औसत वेग पूछ लिया जाए या इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल पूछ लिया जाए, क्योंकि ये भी आपके मोशंस के अंतर्गत आते हैं। तो इस पॉइंट को भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो देखिए अगर आपसे कभी पूछा जाए कि औसत वेग हम किसे कहते हैं तो आप बताएंगे कुल विस्थापन व विस्थापन में लगे कुल समय के अनुपात को औसत वेग कहते हैं। देखिए कुल विस्थापन, तो अभी आपने पढ़ा स्टूडेंट्स की वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय। अब यहाँ पर है आपके पास औसत वेग यानी एवरेज वेलोसिटी, तो एवरेज वेलोसिटी में आप लगा देंगे कुल यानी कि टोटल, तो टोटल विस्थापन बटे टोटल समय का जो अनुपात होता है उसको हम कहते हैं औसत वेग। तो इस चीज को भी आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे कभी भी औसत वेग पूछा जाए तो आप बताएंगे कुल विस्थापन बटे कुल समय, यानी कि यहीं से आप डेफिनेशन बना सकते हैं कि कुल विस्थापन व विस्थापन में लगे कुल समय के अनुपात को। देखिए स्टूडेंट्स ये बटे में इसलिए इसको अनुपात कहा जाता है। तो कुल विस्थापन व विस्थापन में जो लगे कुल समय है इसके अनुपात को हम क्या कहते हैं, औसत वेग कहते हैं। तो इसी फॉर्मूले से आप इसका डेफिनेशन बना सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप औसत वेग को भी इजीली समझ पाए होंगे। अब स्टूडेंट्स अगर आप कभी भी यहाँ पर एवरेज वेलोसिटी को कैलकुलेट करना चाहते हैं तो देखिए कुल विस्थापन, मान लीजिए कि कोई वस्तु है जो y1 position पर है और कुछ समय बाद ये y2 position पर जाता है, तो इनके बीच में जो विस्थापन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, y2 minus का y1। और इसी तरीके से स्टूडेंट्स जब y1 position पर था तो उसका समय मान लीजिए t1 था और y2 position पर गया तो उसका समय जो है वो t2 हो गया, तो इसका मतलब कुल समय क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा t2 minus का t1। इस तरीके से भी आप इसके फॉर्मूले को कैलकुलेट कर सकते हैं। कुल मिलाकर आपको ध्यान ये रखना होगा कि कुल विस्थापन और कुल समय का जो अनुपात होगा उसी को ही हम औसत वेग कहेंगे। तो औसत वेग के लिए आपको ये फॉर्मूला ध्यान रखना होगा। अगर आपको फॉर्मूला ध्यान होगा तो आप इजीली क्वेश्चंस को कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको औसत वेग बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। चलिए इस पर बढ़ते हैं आगे और कुछ पॉइंट्स को देखते हैं। इसमें एक कंडीशन आता है स्टूडेंट्स कि यदि वस्तु का वेग निश्चित दिशा में एक समान दर से परिवर्तित है, यानी कि देखिए यदि वस्तु का वेग, मान लीजिए कि आपके पास कोई वस्तु है, उसका वेग निश्चित दिशा में एक समान दर से, यानी कि एक समान रेट से निश्चित दिशा में परिवर्तित हो, तो उस केस में औसत वेग क्या होगा। देखिए आपके पास एक केस बन सकता है स्टूडेंट्स, वो ये बन सकता है कि यदि वस्तु का वेग निश्चित दिशा में एक समान दर से परिवर्तित हो, परिवर्तित का मतलब चेंज हो। मान लीजिए कि कोई वस्तु इस पॉइंट पर है ए पर, और कुछ समय बाद वो बी पॉइंट पर पहुंचता है, तो इसका जो डायरेक्शन है वो कुछ इस तरीके से है। अब मान लीजिए कुछ क्षण वो वस्तु बी से फिर से ए में आता है तो उसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। तो यदि वस्तु का वेग निश्चित दिशा में एक समान दर से परिवर्तित हो, तो इस केस में क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स कि आपकी मान लीजिए प्रारंभिक वेग, तो प्रारंभिक वेग को हम कहते हैं यू, और जो होता है आपका अंतिम वेग जिसको हम कहते हैं v। मान लीजिए कि A से B में जाने के दौरान इसका प्रारंभिक वेग आपका u था और B से A में आने के दौरान इसका प्रारंभिक वेग आपका v था। इसी तरीके से नेक्स्ट पॉइंट इसका बनता है स्टूडेंट्स कंडीशंस कि मान लीजिए कि कोई वस्तु A से B point किसी एक निश्चित वेग से जाता है और B से C point किसी दूसरे निश्चित वेग से जाता है। लीजिए यहाँ पर U वेग से जाता है और यहाँ पर V वेग से जाता है। इसका मतलब स्टूडेंट्स यहाँ पर एक कंडीशन बनता है कि यदि वस्तु का वेग निश्चित दिशा में एक समान दर से परिवर्तित हो तो उस केस में जो आपका औसत वेग होगा वो यही होगा प्रारंभिक वेग प्लस अंतिम वेग और बटे में दो, जिसको हम प्रारंभिक वेग को u कहते हैं और अंतिम वेग को हम v कहते हैं। तो उस केस में जो औसत वेग आएगा वो हो जाएगा u plus we बटे में दो। तो इस तरीके से भी आपसे न्यूमेरिकल बन सकता है। अगर इस तरीके से आपसे न्यूमेरिकल कभी पूछे जाए तो आपको इस तरीके से बताना है। कंडीशंस पर डिपेंड करता है कि वो आपसे किस तरीके के कंडीशन में पूछता है। यदि मान लीजिए सिंपल सा आपके पास औसत वेग पूछा जाए तो आपको बताना है कुल विस्थापन बटे में कुल समय, और अगर कभी भी डायरेक्शन पर बेस्ड कंडीशन में आपसे औसत वेग पूछे तो आपको बताना है औसत वेग बराबर हो जाएगा प्रारंभिक वेग प्लस हो जाएगा अंतिम वेग, और उसको दो से भाग करेंगे तो आ जाएगा आपका औसत वेग। यानी कहने का मतलब स्टूडेंट्स ये जो औसत है ये आपके मैथमेटिक्स में एक चैप्टर होता है एवरेज का, जिसमें क्या होता है एवरेज का फॉर्मूला होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो जितने पद होंगे उतने पदों से आप उसे भाग करेंगे। तो एक पद तो आपका u है, दूसरा पद v है, इसलिए पद हो गए दो, तो दो से कर देंगे भाग, और सभी पदों को हम कर देते हैं ऐड। तो यहाँ पर दो ही पद है, एक तो जाने का था प्रारंभिक वेग और आने का था अंतिम वेग। अगर आपके पास प्रारंभिक वेग और अंतिम वेग कभी भी गिवन हो और आपसे औसत वेग पूछा जाए तो आप इजीली बता सकते हैं u plus we बटे दो। तो इस तरीके से भी आपसे न्यूमेरिकल पूछा जा सकता है। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल के लिए आपसे जैसे अड़सठ हजार पाँच सौ में औसत चाल पर बेस्ड क्वेश्चंस पूछा गया, यहाँ पर हो सकता है औसत वेग से क्वेश्चंस आपसे बने। तो अगर आपसे यहाँ पर क्वेश्चंस पूछा जाए कि कोई वस्तु पाँच मीटर पर सेकंड के वेग से जाता है और दस मीटर पर सेकंड के वेग से वापस आता है तो उसका औसत वेग बताइए। तो इस केस में जो जाने का वेग यानी कि ये प्रारंभिक वेग u है और ये अंतिम वेग v है, तो इस केस में दोनों को हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे और अपॉन में टू करेंगे। तो इसका मतलब हो जाएगा आपका पाँच और प्लस हो जाएगा दस और बटे में कर देंगे हम दो, तो पाँच और दस हो जाता है पंद्रह बटे में दो, तो इसका हो जाएगा 7.5। तो इसका जो औसत वेग हो जाएगा स्टूडेंट्स वो हो जाएगा 7.5 मीटर पर सेकेंड। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चंस पूछा जा सकता है, न्यूमेरिकल बन सकते हैं। तो अगर कभी भी आपसे इस तरीके से न्यूमेरिकल पूछे जाए तो आप इजीली इस तरीके के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप औसत वेग को बहुत अच्छे से समझ पाए होंगे, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपका बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपका स्टूडेंट्स त्वरण एक्सेलरेशन, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके Super-tet एग्जाम्स में, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि एक्सेलरेशन होता क्या है। तो पहली बात तो ये स्टूडेंट्स कि आपको डेफिनेशंस पता होगा, लेकिन मैंने यहाँ पर दो पॉइंट बताए जिसके माध्यम से आप त्वरण को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। अदरवाइज होता क्या है कि आप त्वरण को सिर्फ रटते हैं, आपको रटना नहीं है, यहाँ पर आपको समझना है। देखिए पहले पॉइंट में आपको बताया गया है कि किसी भी वस्तु का वेग एक समान हो तब वस्तु के वेग में कोई त्वरण उत्पन्न नहीं हो सकता। देखिए किसी भी वस्तु का, मान लीजिए आपके पास कोई भी वस्तु है जिसका वेग कैसा है, एक समान है यानी कि इक्वल है, तो उस केस में वस्तु के वेग में कोई त्वरण उत्पन्न नहीं हो सकता। यानी कहने का मतलब, मान लीजिए कि कोई भी वस्तु आपके पास है और वो एक समान वेग से गतिमान है, तो वहां पर अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे वहां पर बिल्कुल भी त्वरण नहीं है, क्योंकि उसके वेग में परिवर्तन नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब क्या है, तो देखिए अगर उसके वेग में परिवर्तन नहीं हो रहा है तो वहां पर त्वरण हो ही नहीं सकता। मान लीजिए कि कोई वस्तु 10 मीटर पर सेकेंड के वेग से चलना प्रारंभ करता है और अंत में भी उसका जो वेग है वो 10 मीटर पर सेकंड है और बीच में कहीं पर भी कोई चेंजेस नहीं हुआ, 10 मीटर पर सेकंड से उसने चलना प्रारंभ किया था और अंत तक उसका 10 मीटर पर सेकंड हुआ, तो यहाँ पर कभी भी त्वरण उत्पन्न नहीं हो सकता। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि किसी भी वस्तु का वेग एक समान हो यानी इक्वल हो, हर जगह इक्वल हो, तो उस केस में कभी भी उस वस्तु में त्वरण उत्पन्न नहीं हो सकता। इसका मतलब फिर त्वरण कब उत्पन्न होगा, तो इसको समझते हैं नेक्स्ट पॉइंट के माध्यम से। देखिए किसी भी वस्तु के वेग में किसी भी समयांतराल में उत्पन्न हुआ परिवर्तन ही त्वरण कहलाता है। यानी कि सिंपल सा पॉइंट्स है कि किसी भी वस्तु के वेग में, यानी कि कोई भी वस्तु आपके पास है और उसके वेग में किसी भी समयांतराल में, यानी कि कोई भी टाइम पीरियड में जो भी उसके वेग में परिवर्तन उत्पन्न होगा उसी को ही हम क्या कहेंगे, त्वरण कहेंगे। इसका मतलब आपका त्वरण का फॉर्मूला हो जाएगा स्टूडेंट्स वेग परिवर्तन बटे समय अंतराल। थोड़ा सा इसमें टाइपिंग एरर स्टूडेंट्स, यहाँ पर प्लस नहीं है, यहाँ पर डैश का साइन है, यहाँ पर माइनस भी नहीं है, यानी वेग परिवर्तन, वेग परिवर्तन बटे समय अंतराल को ही हम क्या कहते हैं, त्वरण कहते हैं। अगर आप डेफिनेशन बनाना चाहते हैं तो आप इजीली बना सकते हैं कि वेग परिवर्तन बटे समय अंतराल। वेग परिवर्तन मतलब वेग में जो चेंजेस हुए हैं, समय अंतराल जिस टाइम पीरियड के दौरान उसके वेग में परिवर्तन हुआ है उसी को ही हम त्वरण कहते हैं। यानी कहने का मतलब सिंपल सा ये है कि आपके पास कोई टाइम पीरियड होगा और कोई वस्तु होंगे तो उसके वेग में प्रत्येक क्षण यानी प्रति सेकंड परिवर्तन होना जरूरी है। जब जब प्रति सेकंड परिवर्तन होगा तभी उसमें त्वरण उत्पन्न होगा। अगर मान लीजिए कि पांच सेकंड तक वेग समान रहा, इक्वलिटी के साथ रहा, तो उसमें कभी भी त्वरण उत्पन्न नहीं हो सकता। इसलिए आपको पहला पॉइंट बहुत अच्छे से पढ़ना है, किसी भी वस्तु का वेग एक समान हो तो वस्तु के वेग में कोई त्वरण उत्पन्न नहीं हो सकता। जब जब उसके वेग में परिवर्तन होगा और प्रति सेकंड होगा तभी त्वरण उत्पन्न होगा। तो इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला आप ध्यान रखेंगे, इस फॉर्मूले के बेसिस से आप समझ सकते हैं। वैसे आपको पता होगा त्वरण बराबर आप पढ़ते होंगे वेग परिवर्तन बटे समय अंतराल, लेकिन यहाँ पर कंफ्यूजन ये बनता है कि मान लीजिए कि कोई वस्तु है जिसका वेग यहाँ पर पाँच मीटर पर सेकंड है और पाँच सेकंड बाद भी यहाँ पर पाँच मीटर पर सेकंड है, तो क्या यहाँ पर आपके त्वरण उत्पन्न होंगे? तो बिल्कुल भी नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर वेग हो गया आपका इक्वल और प्रत्येक क्षण यानी प्रति सेकंड उसके वेग में परिवर्तन होना चाहिए। जब जब प्रति सेकंड वेग में परिवर्तन होगा तभी त्वरण उत्पन्न होगा। तो इसीलिए आपको बताया जाता है कि त्वरण बराबर होता है वेग परिवर्तन बटे समय अंतराल, और इसका फॉर्मूला होता है students v minus U upon में टी। देखिए वेग परिवर्तन, जब भी आप किसी भी चीज में परिवर्तन को कैलकुलेट करेंगे तो आप माइनस निकालेंगे। तो यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा कि ये माइनस का साइन नहीं है, ये डैश का साइन है, जिससे आपको वेग और परिवर्तन के बीच में एक संबंध है डैश से। लेकिन फॉर्मूले में अगर आपसे पूछा जाए त्वरण निकालने का तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं, त्वरण बराबर होता है v minus you upon में टी। देखिए v होता है आपका अंतिम वेग और u होता है आपका प्रारंभिक वेग। तो जब भी आप परिवर्तन निकालेंगे तो आप अंतिम वेग को प्रारंभिक वेग से माइनस करेंगे तो आपको अंतर मिलेगा, और जो समय पीरियड होगा यानी टाइम पीरियड होगा उससे आप कर देंगे भाग, तो आपको मिल जाएगा त्वरण। उम्मीद करता हूं कि इस फॉर्मूले के माध्यम से आप त्वरण को समझ पाए होंगे। इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल भी बनते हैं, उनको भी हम आगे समझेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स त्वरण के मात्रक। आपसे सीधे सीधे एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा जा सकता है कि त्वरण का मात्रक बताए। तो त्वरण का अगर आपसे कभी भी मात्रक पूछा जाए तो आपको बताना है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब स्टूडेंट्स आपके मन में एक डाउट बन सकता है कि सर यहाँ पर तो टी एक बार है तो यहाँ पर सेकंड एक बार होना चाहिए, तो यहाँ पर दो बार क्यों है? देखिए जब आप वेग परिवर्तन को कैलकुलेट करते हैं तो उस केस में मान लीजिए आप क्या कैलकुलेट करते हैं, वेग कैलकुलेट करते हैं, और वेग अभी आपने पढ़ा है क्या होता है, विस्थापन बटे समय, ठीक। तो विस्थापन बटे समय, तो अगर आप वेग परिवर्तन कर रहे हैं यानी कि पहले का वेग और अंतिम वेग उसको माइनस करेंगे तो कहीं ना कहीं आप वेग तो कैलकुलेट करेंगे ही। तो इसका मतलब वेग कैलकुलेट करेंगे तो आप क्या कैलकुलेट कर रहे हैं, विस्थापन बटे समय, और विस्थापन का आपको पता है मीटर और समय का होता है आपका सेकंड, तो मीटर पर सेकंड तो हो गया वेग का, और नीचे भी आपका है समय अंतराल, जो एक समय अंतराल का आपका क्या है सेकंड, तो यहाँ पर हो जाएगा मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। इसलिए यहाँ पर फॉर्मूले में आपका बनता है मात्रक में कि मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। सेकंड जो है स्टूडेंट्स ये वेग वाला है और ये सेकंड आपका है त्वरण में जो समय अंतराल है, तो इसलिए इसका अगर आप मात्रक देखेंगे तो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होगा, जो कि त्वरण का मात्रक है, और यही इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि इसका मात्रक क्या है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर ही है। लेकिन अगर आप डेफिनेशन से यहाँ पर जाएंगे तो हो सकता है आपको कंफ्यूजन बने आपको ध्यान ये रखना है कि ऊपर वाला जो है स्टूडेंट्स वो वेग है और वेग का फॉर्मूला होता है विस्थापन बटे समय, तो विस्थापन को हम निकालेंगे मीटर पर सेकंड और नीचे भी आपके पास टी यानी समय है तो नीचे एक और सेकंड आ जाएगा, तो सेकंड और सेकंड हो जाएगा सेकंड का स्क्वायर, इसलिए इसका मात्रक बनता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। उम्मीद करता हूँ कि आप इसके मात्रक को समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसकी वीमा। तो इसकी वीमा अगर त्वरण की आपसे वीमा पूछा जाए तो आपको बताना है, अगर ऑप्शन में L की पावर वन और T की पावर माइनस टू है तो आपको इसके साथ जाना है, और अगर आपके पास ये नहीं है तो डेफिनेटली होगा M zero L one T minus two, क्योंकि यहाँ पर m तो कुछ है ही नहीं। और आपको पता है स्टूडेंट्स आप वीमा कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो देखिए जब आप मीटर में किसी चीज़ को कैलकुलेट करते हैं तो इसका मतलब आप लेंथ कैलकुलेट करते हैं और नीचे आपके पास सेकंड यानी कि समय दो बार, तो समय के लिए आप यूज़ करते हैं टी, और टी की पावर कितना हो जाएगा टू। जब ये टी की पावर टू ऊपर जाएगा तो हो जाएगा टी की पावर माइनस टू और एल की पावर वन। हो सकता है आपको ऑप्शन में ये दिखे तो इसके साथ जाना है, और अगर ऐसा नहीं है तो एम ज़ीरो ज़रूर होगा तो आपको इसके साथ जाना है, क्योंकि इसमें एम का कोई रोल नहीं है, लेकिन एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए एम ज़ीरो भी इंक्लूड कर सकता है। तो इसलिए आपको हर तरीके से करके चलना है, किसी भी तरीके से एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करे, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप बहुत ही आसानी से क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक पहुंच सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप इस पॉइंट्स को भी बहुत अच्छे से क्लियर कर पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे स्टूडेंट्स कहता है कि यह एक सदिश राशि है। देखिए मापन और मात्रक में हम पढ़ चुके हैं त्वरण। जब आप त्वरण को लिखते हैं तो ये क्या हो जाता है, त्वरण को आप इस तरीके से लिखते हैं। तो ये स्टार्टिंग में है आधा तय, इसका मतलब इसकी स्टार्टिंग लेटर मानिए आप वैसे, और जो वैसे स्टार्ट होने वाले शब्द होते हैं वो मोस्टली आपके सदिश राशि के अंतर्गत आते हैं। तो उस कंडीशन से भी आप पहुंच सकते हैं कि यह एक सदिश राशि है। और वैसे मैंने आपको सभी चीज़ों के बारे में बता रखा है, अदिश राशि और सदिश राशि को कैसे छांटना होता है। एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है स्टूडेंट्स, क्योंकि मोस्टली बच्चों में यहाँ पे कंफ्यूजन ज़्यादा होता है कि किसको अदिश बोले और किसको सदिश बोले। मैंने सदिश को छांटने का कुछ शॉर्ट मेथड बता रखा है कि ये ये अगर मेथड आप यूज़ करते हैं तो आप इजीली सदिश को छांट सकते हैं, और जो सदिश को छांट लेगा वो अदिश को इजीली छांट सकता है। क्योंकि अगर आप मोस्टली सदिश जो आपके वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आते हैं, अगर उन सदिश वाले पॉइंट्स को अच्छे से क्लियर करके हटाते हैं तो उनको छोड़कर बाकी सभी आपके क्या होते हैं, अदिश राशियों में आते हैं। तो अदिश राशि से क्वेश्चन ज़्यादा बनते नहीं है, आपसे सीधे सीधे सदिश राशि पूछे जाते हैं। इसलिए सदिश राशि में जो मोस्टली जो एग्जाम में जो पॉइंट बनते हैं उनको आप एक बार पहचान ले, तो उसको मैंने आपको डिटेल में करा रखा है मापन एवं मात्रक टॉपिक के अंतर्गत। अगर आपने वो क्लासेस अच्छे से देखे होंगे तो ये सभी आपको बहुत ही आसान लग रहे होंगे। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस सदिश राशि यानी त्वरण को समझ पाए होंगे कि ये एक प्रकार की सदिश राशि है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट आपके त्वरण के अंतर्गत बनता है स्टूडेंट्स कि त्वरण तीन प्रकार के होते हैं। देखिए आपसे पूछा जा सकता है कि त्वरण कितने प्रकार के होते हैं, तो अगर आपसे पूछा जाए कि त्वरण कितने प्रकार के होते हैं तो आप बताएंगे कि त्वरण तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक होता है आपका धनात्मक त्वरण जिसे हम कहते हैं पॉजिटिव एक्सेलरेशन, दूसरा होता है आपका स्टूडेंट्स ऋणात्मक त्वरण जिसे हम कहते हैं नेगेटिव एक्सेलरेशन, और तीसरा होता है स्टूडेंट्स आपका शून्य त्वरण जिसे हम कहते हैं जीरो एक्सेलरेशन। तो आपको ध्यान रखना है, अगर आपसे पूछा जाए त्वरण कितने प्रकार के हैं तो आप बताएंगे त्वरण तीन प्रकार के हैं।
एक है आपका धनात्मक त्वरण, दूसरा है आपका ऋणात्मक त्वरण और तीसरा है आपका शून्य त्वरण। अब धनात्मक त्वरण किसे कहते हैं, कब होता है, ऋणात्मक त्वरण किसे कहते हैं, कब होता है और शून्य त्वरण किसे कहते हैं, कब होता है, चलिए इसको भी समझते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट धनात्मक त्वरण यानी पॉजिटिव एक्सेलरेशन। तो देखिए पॉजिटिव एक्सेलरेशन क्या होता है, तो इनसे रिलेटेड जो पहला पॉइंट है स्टूडेंट्स वो ये है कि यदि किसी नियत, स्टूडेंट्स यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग एरर से तय कर लीजिए, तो यदि किसी नियत वेग से वस्तु के वेग को बढ़ा दिया जाए तब धनात्मक त्वरण उत्पन्न होता है। यानी कि यदि किसी नियत वेग से, मान लीजिए कि आपके पास एक नियत वेग है, मान लीजिए कि इनिशियल वेलोसिटी जो आपका नियत वेग है वो कितना है, 50 किलोमीटर प्रति घंटा। यहाँ पर कोई वस्तु रखी हुई है जिसकी नियत वेग है 50 किलोमीटर प्रति घंटा और इस वेग से आप वस्तु के वेग को धीरे धीरे बढ़ाते हैं, यानी इसके प्रति सेकंड आप वेग को बढ़ाते हैं और कुछ क्षण वस्तु इस पोजीशन पर पहुंचता है और इसका आप वेग कैलकुलेट करते हैं तो होता है 70 किलोमीटर प्रति घंटा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर प्रति सेकंड ध्यान रखेंगे, प्रत्येक सेकंड इसमें क्या हो रहा है, चेंजेस हो रहे हैं। अगर प्रत्येक सेकंड में इसके वेग में चेंजेस होगा तो जाहिर सी बात है वहां पे त्वरण उत्पन्न होगा। लेकिन आपको देखना है इनिशियल वेलोसिटी मतलब प्रारंभिक वेग, और यहाँ पर है अंतिम वेलोसिटी। तो इनिशियल वेलोसिटी उसका था 50 किलोमीटर प्रति घंटा और अंतिम वेलोसिटी जो है स्टूडेंट्स वो है 70 किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसका मतलब आप समझ पा रहे हैं कि 50 से क्या हो रहा है, 70 हो रहा है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर वेग में क्या हो रहे हैं, बढ़ोतरी। तो जब जब वेग में बढ़ोतरी होता है, यानी कि स्टूडेंट्स यहाँ पर प्लस बीस किलोमीटर प्रति घंटे की बढ़ोतरी है, तो जब जब वेग में बढ़ोतरी होता है तब तब आपका होता है पॉजिटिव त्वरण। ध्यान रखेंगे कि जब जब वेग में परिवर्तन होगा तब तब त्वरण उत्पन्न होगा, और यदि वेग में बढ़कर परिवर्तन होगा यानी कि बढ़कर उसके वेग में चेंजेस आएंगे, बढ़ेंगे उसका वेग, तो उस केस में हो जाएगा आपका धनात्मक त्वरण। उम्मीद करता हूं कि धनात्मक त्वरण को आप इजीली क्लियर कर पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट स्टूडेंट्स आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स ऋणात्मक त्वरण यानी कि नेगेटिव एक्सेलरेशन। तो देखिए नेगेटिव एक्सेलरेशन क्या होता है, इसको भी आप समझ पा रहे होंगे कि धनात्मक का उल्टा होता है ऋणात्मक। तो इसमें क्या होता है स्टूडेंट्स कि यदि किसी वस्तु के वेग में, यानी कि स्टूडेंट्स यहाँ पर भी थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, यदि किसी वस्तु के नियत वेग से, ध्यान रखेंगे यहाँ पर हो जाएगा आपका नियत, तो यदि किसी वस्तु के नियत वेग से यानी कि नियत वेग से वस्तु के वेग को घटा दिया जाए, मान लीजिए कि आपके पास कोई इनिशियल वेलोसिटी है यानी कि नियत वेग है और उससे आप वस्तु के वेग को क्या कर रहे हैं, घटा रहे हैं, तो अगर आप घटा देंगे तो उससे जो आपका त्वरण उत्पन्न होगा उसको हम कहेंगे ऋणात्मक त्वरण। यानी कहने का मतलब वेग में परिवर्तन होना चाहिए, जब जब वेग में परिवर्तन होगा तब तब त्वरण उत्पन्न होगा, और यदि आप किसी वस्तु के नियत वेग से वेग को घटा देते हैं तो उसमें ऋणात्मक त्वरण उत्पन्न होता है। और इसी कंडीशन में नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स, इसे मंदन भी कहते हैं। तो ध्यान रखेंगे, आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में कि निम्नलिखित में से मंदन है, और ऑप्शन में हो सकता है धनात्मक त्वरण, ऋणात्मक त्वरण, शून्य त्वरण या इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे कि मंदन हम उसको कहते हैं जहां पर ऋणात्मक त्वरण होता है। मंदन का मतलब होता है मंद गति, और मंद गति का मतलब ये है कि आपके वेग में क्या हो रहा है, परिवर्तन तो हो रहा है, लेकिन कैसा परिवर्तन हो रहा है, नेगेटिव हो रहा है। तो जब जब नेगेटिव परिवर्तन होगा तो तब तब आपके ऋणात्मक त्वरण उत्पन्न होते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए यहाँ पर कोई वस्तु है जिसकी इनिशियल वेलोसिटी है 50 किलोमीटर प्रति घंटा और अंतिम क्षण में इस वस्तु का जो वेग है वो आता है 20 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप समझ पा रहे हैं 50 किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से वस्तु ने चलना प्रारंभ किया और अंत में उसका वेग हुआ 20 किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसका मतलब यहाँ पर माइनस तीस किलोमीटर प्रति घंटे की क्या हुई कमी। तो जब जब माइनस यानी घटेगा, वेग में परिवर्तन होगा लेकिन वो घटने को प्रदर्शित करेगा, तो तब तब आपका जो त्वरण होगा स्टूडेंट्स वो होगा आपका ऋणात्मक त्वरण यानी कि नेगेटिव त्वरण। तो उम्मीद करता हूं कि आप धनात्मक त्वरण और ऋणात्मक त्वरण को इजीली क्लियर कर पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट शून्य त्वरण। तो शून्य त्वरण यानी कि जीरो एक्सेलरेशन। तो जीरो एक्सेलरेशन किसे कहते हैं इसको समझते हैं। तो इसके अंतर्गत जो पॉइंट है स्टूडेंट्स आपका वो ये है कि जब वस्तु के वेग में किसी भी प्रकार का परिवर्तन ना हो तो उसे शून्य त्वरण कहते हैं। यानी कि जब किसी वस्तु के वेग में, मान लीजिए कि कोई वस्तु है और उसके वेग में किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता, यानी कि कोई भी चेंजेस नहीं होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, शून्य त्वरण कहते हैं, यानी कि जीरो एक्सेलरेशन। कहने का मतलब क्या है, तो फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि कोई वस्तु है जिसकी इनिशियल वेलोसिटी है 50 किलोमीटर प्रति घंटा और इसकी जो अंतिम वेलोसिटी है ये भी आपके 50 किलोमीटर प्रति घंटा। इसका मतलब ये 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलना प्रारंभ किया और इसका हर जगह जो वेग है उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ। तो जब कोई परिवर्तन नहीं हुआ स्टूडेंट, तो मैंने आपको पहले ही बताया है कि जब वेग में कोई भी परिवर्तन नहीं होता, ना तो घटता है और ना बढ़ता है, तो वहाँ पर कोई भी त्वरण भी उत्पन्न नहीं होता है। तो जब जब त्वरण उत्पन्न नहीं होता है तो उसको हम कहेंगे शून्य त्वरण, यानी कि त्वरण है ही नहीं, त्वरण शून्य है, तो इसलिए इसको कहा जाता है शून्य त्वरण। तो उम्मीद करता हूं कि आप शून्य त्वरण को भी समझ पाए होंगे। शून्य त्वरण का मतलब यहाँ पर त्वरण है ही नहीं, तो इस बात को भी आप ध्यान रखेंगे। आपसे सिंपल सा क्वेश्चन बन सकता है कि त्वरण कितने प्रकार के होते हैं। अगर आपसे कभी भी पूछा जाए तो आप बताएंगे कि त्वरण तीन प्रकार के होते हैं, एक धनात्मक होता है, दूसरा ऋणात्मक होता है और तीसरा शून्य होता है। तो शून्य कब होता है, तो जब उसके वेग में कोई परिवर्तन नहीं होता, तो इसका मतलब त्वरण उत्पन्न नहीं होता, और जब त्वरण उत्पन्न नहीं होगा तो उसका मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। आपको मंदन के बारे में भी पता होना चाहिए कि ऋणात्मक त्वरण को हम मंदन भी कहते हैं। स्टूडेंट्स ये वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जहां से आपके एग्जाम्स में प्रश्न बनाए जा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट स्टूडेंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल को करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है। यहाँ पर आपको बताया गया है कि यदि कोई वस्तु गुरुत्वीय बल के अधीन गति करते हुए, स्टूडेंट्स यहाँ पर हो जाएगा अधीन, तो यदि कोई वस्तु गुरुत्वीय बल के अधीन गति करते हुए गतिशील होकर नीचे की ओर गिरती है तब उसमें त्वरण धनात्मक त्वरण होगा। ध्यान रखेंगे इस पॉइंट्स को मान लीजिए कि कोई वस्तु है जो गुरुत्वीय बल के अधीन, मतलब गुरुत्वीय बल आपको पता है कि गुरुत्वाकर्षण का जो बल है वो पिंड को नीचे की ओर खींचता है। आपको पता है इसके बारे में बताने वाले न्यूटन साहब है। जब हम न्यूटन साहब को पढ़ेंगे बल वाले टॉपिक में तब आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। वैसे आपको पता होगा कि न्यूटन साहब के ऊपर जब सेब गिरा था तो उन्होंने इसकी खोज की थी। तो देखिए जब गुरुत्वीय बल के अधीन गति करते हुए, यानी कि सेब जो है वो नीचे ही क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं गया या फिर रुका क्यों नहीं, तो इसके बारे में खोज न्यूटन साहब ने किया था। तो कहने का मतलब स्टूडेंट्स न्यूटन साहब ने जो खोज किया था वो गुरुत्वाकर्षण बल का, उन्हें बताया था कि कोई भी वस्तु नीचे की ओर इसलिए गिरती है क्योंकि उसमें गुरुत्वाकर्षण बल कार्य करता है। तो वही पॉइंट यहाँ पर भी है कि यदि कोई वस्तु गुरुत्वीय बल के अधीन गति करते हुए, आपको पता है गुरुत्वीय बल नीचे की ओर है और उसी दिशा में गति करते हुए नीचे की ओर अगर कोई वस्तु गिरती है तब उसमें त्वरण तो उत्पन्न होता ही है क्योंकि प्रति सेकंड उसके वेग में परिवर्तन होता है। लेकिन इस प्रकार का जो त्वरण होता है स्टूडेंट्स वो आपका होता है धनात्मक त्वरण, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण यानी गुरुत्वीय त्वरण नीचे की ओर है, यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल जो है स्टूडेंट्स वो नीचे की तरफ है। तो जब गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की तरफ है और पिंड भी नीचे की ओर गति कर रही है तो इसका मतलब इसमें जो त्वरण उत्पन्न हुआ होगा वो आपका कैसा त्वरण होगा, धनात्मक त्वरण। और आपको पता है कि इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल जी से, जिसे हम गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं, और इसका मान होता है 9.8 मीटर पर सेकंड। लेकिन ये त्वरण जो है वो नीचे की ओर है, इसलिए हम इसको पॉजिटिव त्वरण कहते हैं, यानी कि धनात्मक त्वरण कहते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि आप किसी वस्तु को नीचे की ओर खींच रहे हैं और आपको पता है कि आपके खींचने के साथ, मतलब आप जब खींच रहे हैं उस वस्तु को तो उस पर एक वेग लग रहा होगा जो आपके द्वारा लगाया जा रहा है, और इसके अलावा पृथ्वी भी उस पर एक वेग लगा रही है नीचे की ओर आने का। तो ये आपका वेग है और ये पृथ्वी का वेग है, दोनों ही वेग एक ही दिशा में है, तो इसका मतलब उसके वेग में ज़्यादा जल्दी से परिवर्तन होगा, इसका मतलब जो त्वरण उत्पन्न होगा वो आपका हो जाएगा धनात्मक त्वरण। और इसीलिए इस धनात्मक त्वरण को हम रिप्रेजेंट करेंगे जी से, और जी का मान यहाँ पर हो जाएगा plus nine point eight metre per second. Student g की वैल्यू को हम कब plus nine point eight metre per second लेते हैं और कब minus nine point eight metre per second लेते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा बच्चों में कंफ्यूजन होता है। तो इसको कंफ्यूज करने के लिए पॉइंट मैंने आपको बताया है कि यदि कोई वस्तु गुरुत्वीय बल के अधीन गति करते हुए गतिशील होकर नीचे की ओर गिरता है तो उसमें जो त्वरण होता है उसे हम धनात्मक त्वरण कहते हैं, और धनात्मक त्वरण का जो मान होता है वो होता है जी बराबर प्लस का 9.8 मीटर पर सेकंड। इसी तरीके से स्टूडेंट नेक्स्ट पॉइंट आपका जो बनता है वो ये है कि यदि किसी वस्तु पर एफ बल लगाकर उसे ऊपर की ओर फेंका जाता है तब गुरुत्वीय बल के अधीन त्वरण ऋणात्मक त्वरण होगा। देखिए आप किसी वस्तु को ऊपर की ओर फेंक रहे हैं तो आपके द्वारा जो इस पर बल लगाकर, मतलब इसके वेग में जो आप परिवर्तन कर रहे हैं वो किस तरफ है, ऊपर की तरफ, और आपको पता है कि पृथ्वी जो है उसे नीचे की ओर आकर्षित कर रही है। तो यदि किसी वस्तु पर, यानी कोई वस्तु है जिस पर एफ बल लगाकर उसे आप ऊपर की ओर फेंकते हैं तो उससे गुरुत्वीय बल के अधीन, यानी गुरुत्वीय बल तो नीचे की ओर है गुरुत्वाकर्षण बल, और आपका बल ऊपर की ओर है, तो इस केस में जो उसमें त्वरण उत्पन्न होगा उस त्वरण को स्टूडेंट्स हम कहते हैं ऋणात्मक त्वरण। और इस केस में हम जी की वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं माइनस में, यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग एरर, इसको आप माइनस कर लीजिएगा तो जी बराबर हो जाएगा माइनस के 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। स्टूडेंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको आपको ध्यान रखना है कि जब आप वस्तु को नीचे की ओर खींचते हैं तो उस पर जो आप उसके वेग में परिवर्तन कर रहे हैं उसकी वजह से भी त्वरण लग रहा है। और आपको पता है प्रत्येक वस्तु पर एक गुरुत्वाकर्षण बल लगता है जो हमें न्यूटन साहब ने बताया है, तो उस केसेस में उस वस्तु पर भी कहीं ना कहीं गुरुत्वीय त्वरण लग रहा होगा जो उसे नीचे की ओर खींचता है। तो दोनों ही डायरेक्शन एक ही तरफ है, तो इसका मतलब उसमें ज़्यादा ही परिवर्तन होगा उसके वेग में, और ऐसे परिवर्तन को हम कहते हैं धनात्मक त्वरण। यानी जब जब उसके वेग में इस तरीके के परिवर्तन होते हैं तो उसको हम धनात्मक त्वरण कहते हैं, और धनात्मक त्वरण में हम जी को कैलकुलेट करते हैं plus nine point eight metre per second square. इसे स्क्वायर कर लीजिएगा, थोड़ा सा टाइपिंग एरर, इसे भी ध्यान दीजिए कि जी इक्वल टू है plus nine point eight metre per second square. इसी तरीके से अगर आप किसी वस्तु को ऊपर की ओर फेंकते हैं और आपको पता है वस्तु पर नीचे की ओर भी गुरुत्वीय बल कार्य करता है, तो इसका मतलब आपका वेग ऊपर की ओर है और वस्तु द्वारा जो गुरुत्वीय बल लगाया जा रहा है वो नीचे की ओर है, तो, तो इस केस में भी आपके वेग में परिवर्तन होगा। और मैंने आपको बताया जब जब परिवर्तन होता है तो उसमें त्वरण उत्पन्न होते हैं, और इस प्रकार के त्वरण को हम कहते हैं ऋणात्मक त्वरण। तो जब जब इस तरीके के कंडीशन बनेंगे तब तब आपको जी की वैल्यू को minus nine point eight metre per second square लेना होता है। स्टूडेंट्स ये कॉन्सेप्ट है बहुत ही ज़्यादा जो जहाँ पर बेस न्यूमेरिकल बनते हैं, तो इसलिए आपको मैंने ये दोनों ही पॉइंट बहुत अच्छे से समझाने का प्रयास किया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको दोनों ही पॉइंट बहुत अच्छे से क्लियर हो पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट आपके पास है स्टूडेंट्स न्यूमेरिकल जो त्वरण पर बेस्ड है, और न्यूमेरिकल आपसे कुछ इस तरीके से पूछा जा सकता है कि एक बस की गति पाँच सेकेंड में दो सौ बटे नौ मीटर पर सेकेंड से घटकर एक सौ पचास बटे नौ मीटर पर सेकेंड हो जाती है। बस की जो गति है स्टूडेंट्स यानी उसका जो वेग है वो पाँच सेकेंड में, तो समय तो आपको दिया है, तो समय तो आपको दिया है स्टूडेंट्स टी बराबर फाइव सेकेंड, और इसने कहा है दो सौ बटे नौ मीटर पर सेकंड, यानी कि नौ मीटर पर सेकंड ये क्या है आपका वेग। तो ये वेग क्या है स्टूडेंट्स, प्रारंभिक वेग कितना है दो सौ बटे नौ मीटर पर सेकंड। और नेक्स्ट है स्टूडेंट्स आपका v यानी कि अंतिम वेग, तो घटकर कितना हो जाता है एक सौ पचास बटे नौ मीटर पर सेकंड हो जाती है। तो बस का त्वरण ज्ञात कीजिए, यानी कि सीधा सीधा आपसे एक्सेलरेशन पूछा गया है। तो स्टूडेंट्स मैंने आपको त्वरण का फॉर्मूला यानी कि त्वरण को तो हम अल्फा से डिनोट करते हैं, तो त्वरण का फॉर्मूला मैंने आपको बताया है कि v minus होता है u और अपॉन में होता है t। तो मान लीजिए कि आपके पास जो वेग दिया है यानी कि प्रारंभिक वेग u है आपका 200 बटे नौ मीटर पर सेकंड और जो आपका अंतिम वेग है वो है 150 बटे नौ मीटर पर सेकंड, तो इनका अंतर यानी कि इनका डिफरेंस आपको कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर जो आपके पास v है यानी पहले आएगा v, तो वो है आपका 150 और बटे में है 9, माइनस हो जाएगा आपका स्टूडेंट्स 200 बटे में हो जाएगा 9। तो इनको आपको कैलकुलेट करना है और बटे में है आपके पास t यानी कि समय कितना है पाँच सेकंड। तो जब आप ऊपर वाले को सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स तो 150 बटे नौ माइनस दो सौ बटे नौ, तो ये हो जाएगा आपका माइनस के पचास बटे नौ के भी नीचे आपके पास पाँच, तो पाँच इसके साथ हो जाएगा गुना में, तो आपका हो जाएगा माइनस के पचास और बटे में हो जाएगा पैंतालीस, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव यानी हो जाएगा आपका माइनस के पचास बटे पैंतालीस। या तो आप पचास बटे पैंतालीस ऑप्शन में हो सकता है, या फिर ऑप्शन में होगा पाँच धाम पचास और पाँच निम पैंतालीस। तो आपके पास ऑप्शन हो सकता है माइनस के दस बटे नौ। तो माइनस के दस बटे नौ आपका हो जाएगा त्वरण, और यही इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है स्टूडेंट्स। हो सकता है आपसे माइनस दस बटे नौ का मतलब स्टूडेंट्स यहाँ पर हो रहा है ऋणात्मक त्वरण, इसलिए यहाँ पर माइनस में आ रहा है। अगर आपके पास ऑप्शन में माइनस दस बटे नौ है तो आप माइनस दस बटे नौ के साथ जाएंगे, और अगर माइनस दस बटे नौ ऑप्शन में नहीं है तो डेफिनेटली दस बटे नौ ऑप्शन में होगा, और इसके अलावा कोई ऑप्शन इसकी तरह नहीं होगा। इसका मतलब स्टूडेंट त्वरण तो उसमें है दस मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर का, लेकिन ये त्वरण कैसा है, माइनस का मतलब यहाँ पर नेगेटिव त्वरण है। तो इसका मतलब हो सकता है आपसे क्वेश्चंस में बस का त्वरण पूछा गया, तो अगर त्वरण है तो ऑप्शन में जरूर दस बटे नौ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होगा, और अगर ये नहीं है तो डेफिनेटली माइनस दस बटे नौ मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगा। और ऐसा भी नहीं है तो आपसे ये पूछा जाएगा कि ऋणात्मक त्वरण दस बटे नौ मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो ये कुछ भी हो सकता है। आपको ध्यान रखना है कि आपको त्वरण कैलकुलेट करना था तो त्वरण का मान हो जाएगा आपका माइनस के दस बटे नौ या फिर दस बटे नौ। तो आपको किसी भी तरीके से पूछे जाए, अगर आपसे यहाँ पर पूछा जाता है सिर्फ त्वरण तो आपको बताना है दस बटे नौ। अगर आपसे पूछा जाए इससे किस प्रकार का त्वरण उत्पन्न होगा तो आपको बताना है ऋणात्मक त्वरण उत्पन्न होगा, जिसका मान होगा माइनस दस बटे नौ मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से आपके एग्जाम में न्यूमेरिकल पूछे जाएंगे जो बहुत ही आसान है। देखिए इस क्वेश्चन में आपसे सीधा सीधा पहले समय दिया है, एक वेग आपको दिया है यहाँ पर जिसे हम कहते हैं यू यानी प्रारंभिक वेग, और ये आपका है अंतिम वेग एक सौ पचास बटे नौ मीटर पर सेकेंड। तो प्रारंभिक वेग और अंतिम वेग के अंतर, इसीलिए इसको फॉर्मूले में बताया जाता है स्टूडेंट्स वेग परिवर्तन, यानी कि ऊपर जो वेग है उनमें परिवर्तन करते हैं और उसे समय से भाग कर देते हैं तो आपको त्वरण मिल जाता है। तो इस तरीके से आपसे त्वरण पर बेस्ड कुछ भी पूछा जाए, इससे बाहर नहीं पूछा जा सकता, या तो न्यूमेरिकल बन सकता है अगर टफ पेपर बनाना है, और अगर टफ पेपर नहीं बनाना है तो इनसे रिलेटेड बहुत सारे ऐसे पॉइंट भी है वो वही बच्चा कर पाएगा जो कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से पढ़ के आएगा, क्लियर करके आएगा। उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक जितने भी पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं उन सभी पॉइंट्स को आप इजीली क्लियर कर पाए होंगे। लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। स्टूडेंट्स डेंगू फीवर हो जाने की वजह से मैं दो तीन दिन क्लासेस नहीं ले पाया, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा आपसे कि मैं दो तीन दिन से आपकी क्लास नहीं ले पाया। अब से आपको कंटिन्यू क्लासेस मिलते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊँ तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद, जय हिंद।